जय शरी डाम हमार आज का ये वीडियो है राहू के नक्षत्र परिवर्तन को लेकर कि राहू अब शनी के उत्री भादवरत नक्षत्र के अंदर गोचर करने जा रहे हैं देखा जाए तो 7 जुलाई से लेकर 16 मार्च 2025 तक राहू का गोचर अब शनी के नक्षत्र में रहेगा शास्त्र कहता है शनीवत राहू यानि जैसा वैवार शनी करते हैं वैसा ही वैवार राहू करता है यानि कहीं न कहीं राहू अगर शनी से मिलन करते हैं तो ये एक अच्छी ही इस्तिती मानी जाती है लेकिन बहुत बार इसको कुछ शास्त्रों में कहा गया है कि राहु शनी की यूती बहुत हट तक अच्छी नहीं होती इस दोरान व्यक्ति अपने करम को भूलकर एशो अराम के प्रतिया करशित हो जाता है तो सबसे पहली साब्धानी आप लोगों के लिए यह है कि अगर इस दोरान जब राहु शनी के नक्षत्र में होंगे तो आपको जितने जादे अपने करम की तरफ धानता देंगे उतना आपके लिए बहतर रहेगा क्योंकि इस दोरान सुक साधनों के अफसर आपको मिलेगे लेकिन उन सुक साधनों में आपको अंट्री तो करनी है उनको भूगना तो है लेकिन उनके चक्कर में अपना कार्यशित्र नहीं बोलना है यहां हम बात कर रहे हैं उत्रा भादप्रद नक्षत्र की उत्रा जिसको हम कहते हैं आगे की तरफ जाने वाला नक्षत्र भादर जारी भगवान विश्नु पद यानि चर्ण यानि कही ना कहीं इस नक्षत्र का सफलता से भगवान विश्णु से और जीवन में अगरसर होने की तरफ इस्तिती को दिखाता है इसलिए ही इस नक्षत्र के जो स्वामी है वो शनी कहलाते हैं यानि कोई व्यक्ति उत्राबाद पर शत्र पैदा हुआ है तो उसको शनी की महादशा मिलती है और शनी करम और कारे शत्र के मालिक है यहां राहू मीन राशी में बैठे हैं मीन राशी इसको मतस्य कहते हैं या मशली या मशली का एक युगम जो एक दूसरे के पीछे लगातार चक्कर लगाता रहता है इस तरीके का एक युगम होता है जो कि एक जलतत्व राशी कहलाती है उत्रा भात पर नशत्र मीन राशी मे यह होता है और राहू को भी कहीं न कहीं है मतस्य मशली का प्रतिरूप कहते हैं बहुत से लोग तो राहू की रेमेडी में यह भी कहते हैं कि अगर आपके घर में एक्क्वेरियम है तो आप राहू से संब्धितानी काली मशली को पालिए उसकी सेवा कीजिए तो वह आपके ल राभरेश, प्रपधव राशी में हैं व्रसपति की राशी में। ना समय अगर हम देखें in गुरु गुरु की राशी मेंं। एक शुव राशी के द़न जुकिशा नारे। और शनी इस दोरान चल रहे हैं अपनी कुमराशी के अंदर तो ये कही न कहीं एक बहतरी हम राहू के लिए कह सकते हैं जब हम उत्तराबाद पर नशत्र की बात करते हैं तो इसको हम कहीं न कहीं करम से करम कारे शेत्र से जोड़ते हैं क्योंकि ये करम का नक्षत्र है क्योंकि इसके स्वामी शनी है आध्यात्म से जोड़ते हैं सफलता से जोड़ते हैं शोध से जोड़ते हैं creativity से जुड़ते हैं जो लोग इन से संबंदित कारेों में काम करते हैं उनके लिए शुब हो जाता है ऐसा अगर है अचानक से फल देता है क्योंकि राहू का सुभाव है अचानक से फल देना अचानक से फल देकतिकों तभी मिलता है जब वो जीवन में कुछ करम करता है और शनी करम के कारक है इसलिए राहू का शनी के नख्षतर में जाना किसी नखिशी रूप से शुभ ही माना जाता है उत्त्रभात्पराशत्र के देवता के बारे में बाद करें, क्योंकि वो हमने बताए क्ला एक मुझा सकी जनम लेगा तो शन्नी को महात्शा मिल जाती सी लेकिन इसे देवता से अहिरror बूधण do आयर बुधन्य जिनको सर्प से संबंदी जोड़ा गया राहू को भी हम सर्प से जोड़ते हैं ऐसे सभी जीव या जन्तु जो रेंग रेंग कर चलते हो जीवन में उनका कही न कही राहू से संबंदी क्योंकि राहू और केतु क्योंकि राःव का सिर्फ उपर हिस्सा है निचेला हिस्सा नहीं है यानि उसके पास चरन नहीं है पद नहीं है चलने के लिए पाओं नहीं है इसलिए रेंगने वाले जो जीवतन्तुर dovnok यानि एक बात इस पस्ट है कि बार बार भज्जा भगवान विश्णु का इसमें संपर्ग दिखाए दिखाए देता है तो ऐसी स्टी में जब राहू शनी के नक्षत्र में गोचर करते हैं तो आप इस दोरान हनुवान जी की उपास ना कर सकते हैं आप इस दोरान शिप जी क के उपर लेटे हुए हैं तो इनसे संबंदित देवी देवताओं की पूजा करने से आपको कही न कहीं बहुत सकरात्मक्ता मिलती है जिसमें आप नर्यान कवच विश्टु सहसनाम त्रमकम मंत्र सुंदर कांड हनुवान चलेसा या रुदराश्ट कम का पाठ या शिवलिक मिला राशी के जातकों पर इसका प्रवा पढ़ेगा जैसा कि आप जानते हैं आपकी राशी में राहु का ट्रांचेट चल रहा है आप पर शनी के साड़े-साथी चल रही है या नि कहीं न कहीं आपके ऊपर मैंटली प्रेशर लगातार बना हुआ हुआ है क्योंकि चंदर बएगा रशी और आपको दे मं देगेकire श्ट्रेस राशी। और कोब करने व्यां दोदर में दोडिपकर बनारों कि बदरने। कि मैंमि द्रकोण्तृis लिए नीजिता के लिए कुछ वठा के लिए में में utanौतूर में रहा है। ये गोचर की बात कर रहे हैं, आप ये समझ रहे हों कि हम आपकी कुंडली का फलित बता रहे हैं तो गलत है, हाँ आपको गुरू की, राहू की, शनी की दह्षाएं चल रही हैं, तो उसमें क्या है आप उनके गोचरों को देखकर कुछ अनुमान लगा सकते हैं कि आपके साथ क्या घटना घटने वाली है, यहां हम राशी के आधार पर गोचर देखते हैं, तो हमने राहू गुरू का संबंद देखा, राहू गुरू का संबंद देखा, तो नाइन था उस पे दरश्टी गई, तो नाइन धरम का है, भाग्या का है, लक्षमी का है, हायर एजूकेशन का है उसके लिए ये स्चति शुब है अब ये राहू गुरू की राशी में तो है लेकिन अब अंदरूनी रूप से शनी के नक्षत्र में चला जाता है और शनी बैठें बारवे घर में इस दोरान रहेंगे वक्री कब तक वक्री है 14 नमंबर तक वक्री है इसलिए आपको इस दोरान स्वास्त का विशेद ज्ञान रखना है सबसे पहली बार भार अगर हेल्थ इशूद देता है इस दोरान अपनी है का द्यान का है इस दोरान wrong decisions लेके professional life में loss होते हैं इस दोरान गलत जगे investment करके नुकसान होते हैं तो वो भी कहां से दिखाई दिया रावू से रावू शनी के नक्षत्र में है शनी वारवे घर के अंदर है यारी कही ना कही professionally उठापटक संभव है नौकरी में उतार चड़ाव संभव ह कारे शेत्र के अंदर उतार चड़ाव संभव है इस बात का विशेस ध्यान रखना होगा इसलिए मैंने introduction में भी आपको समझाया था और जितने भी उपाय मैं इंट्रोड़क्शन में बताएं हैं वो भी किसी ना किसी रूप से आपके लिए कारकर साबित होंगे क्योंकि मीन राशी के जादकों के लिए इस गोचर को मैं शुब नहीं कहूंगा क्योंकि यहां पर हम देख रहे हैं शनी की साड़साती राहू का गोचर राहू का नक्षत्र परिवरतन शनी का वक्रियोना यह सब मिलकर एक साथ फल दे रहे हैं यानि आपके इन फलों में कहीं रहा कहीं परेशानी देने में शक्षम है और जब परेशानी हो तो आप जोट्सी से मिलते हैं जिया हमारे उपाये बताओं उपाये मैंने आपको इंट्रडक्शन में बताएं आप उनको रेगुलर करने की कोशिश करिएगा और आप देखिए रेगुलर करेंगे तो आपको फल भी अच्छा मिल जाएगा तो मीन राशी के जात को आपके लिए टांजिट कोई बहुत खास नहीं दिखाई देता है सावधानी भी रखनी है जो बाते बताएं उनको अध्यान रखना है और उपाय करना है जय शरी राम